नमस्कार दोस्तों, रमीज़ राजा भाई, ये पाकिस्तानियों को मुझे समझ नहीं आता, कुछ भी हो जाए भाई, कल को इनकी तरक्की हो जाए तो भी इंडिया की बात तो होगी, कल को इनका लॉस हो जाए तो भी इंडिया की बात करें, कल को इनकी शादी हो जाए तो भी इंडिया का लेना देना है, कल को कुछ भी हो जाए, सक्सेस भी हो जाए, फेलियर भी हो जाए तो भी इंडिया को बीच में लाना ही है। वैसे रमीज़ राजा भाई लेके आए। रमीज़ राजा जो फॉर्मर सिलेक्टर भी रह चुके हैं, क्रिकेटर भी रह चुके हैं, वो अभी हाल ही में जब पाकिस्तान बांग्लादेश से हारा तो वो कह रहे हैं कि भाई इसमें कहीं ना कहीं इंडिया का रोल है। अब इंडिया का रोल इस तरह से है कि जब से इंडिया ने हमारे पेसर्स को बैश करा था एशिया कप के अंदर, उस उस ट्रैक के ऊपर, उस पिच के ऊपर, उस सीमिंग ट्रैक के ऊपर जैसे ही इंडिया वालों ने बैश करा था हमारे पेसर्स को, उसके बाद से भी हम हमारा जो पेसर्स और हमारी जो बॉलिंग है वो डामाडोल हो गई। हालांकि बात सही है, बट बात आपने इंडिया की करी कि भाई थोड़ी सी आपको वो टीआरपी वगैरह मिल जाए, और बात वैसे सही करी है, पर इंडिया का नाम लिया है तो हर चीज़ में आप इंडिया इंडिया करते रहते हो। और रही बात एक्सपोज की, तो भाई आप पहले से एक्सपोज थे यार, आपके पेसर्स ऑलरेडी एक्सपोज थे। पेसर्स तो भाई नाम के थे, परफॉर्मेंस हमने देख ली अभी वर्ल्ड कप यूएसए के अगेंस्ट हो गई, आयरलैंड के अगेंस्ट हो गई, परफॉर्मेंस तो हमने देख रखी है आपके पेसर्स की, ऐसी बात नहीं है। बट इंडिया को हर जगह इंक्लूड करना ये अनरियल ऑब्सेशन है। समझ नहीं आ रहा कि ऐसा ऑब्सेशन क्यों है, क्या रिश्ता है भाई ये इंडिया से कि हर चीज़ में इंडिया को तो इंक्लूड करना ही है। आपके फॉर्मर क्रिकेटर्स हमारे शमी भाई, अर्शदीप इनके पीछे पड़े रहते हैं, हरभजन सिंह के पीछे पड़े रहते हैं। वन टू फोर थ्री ऐसे कुछ डेज हो गए जब तक आप अपने होम के अंदर नहीं जीते टेस्ट मैच। बांग्लादेश के अगेंस्ट हार गए क्योंकि आप एक स्पिनर शॉर्ट थे, आपको पिच का ही नहीं पता क्या पिच है। ऑस्ट्रेलिया से आप मंगवाते हो एक पिच क्यूरेटर को भी हमारी पिच बना दे, उसने <laughs> थोड़ी सी घास वास लगा दी और आपको लग रहा है कि भाई ये तो बन गई ऑस्ट्रेलियन पिच, हम सारे पेसर्स खिला देंगे, बट वो पिच अलग ही रूप के अंदर आ गई। और आप एक नेचुरल पिच को कभी भी चेंज नहीं कर सकता। अब, अब इंडिया से अगर मैं कोई क्यूरेटर भेजूंगा ऑस्ट्रेलिया के अंदर तो इसका मतलब ये थोड़ी कि वो ऑस्ट्रेलिया के अंदर स्पिन ट्रैक बना देगा, तीन चार स्पिनर खिला लो भाई ऑस्ट्रेलिया की जो पिच है वो इंडिया जैसी बन जाएगी, ऐसा कुछ नहीं होता। नेचुरल पिच अपने आप उसी हिसाब से भी बिहेव करेगी। तो कहीं ना कहीं इस चीज़ की कमी थी जो उनके वो भी कह रहे हैं भाई, इनके जो चेयरमैन साहब हैं उनका भी कहना है कि टीम सिलेक्शन कहीं ना कहीं लैशेज आउट कर गया हमारी परफॉर्मेंस को, तो इस चीज़ की कमी रह जाती है कई बार, इसको थोड़ा सा और ध्यान में रखते तो सही रहता। यूनिटी नहीं है। अब एक वीडियो सर्कुलेट हो रही थी जिसके अंदर जो उनके कप्तान साहब है जो नए, वो शाहीन शाह अफरीदी के यहाँ पे कंधे पे हाथ रख रहे थे, शाहीन शाह अफरीदी ने यूँ हाथ हटा दिया उनका कंधे से, बोले हटाया से, <laughs> मेरे को कैप्टन क्यों नहीं बनाया। तो वो चीज़ वो चीज़ वीडियो के अंदर सर्कुलेट हुई है। तो वही है कि यार यूनिटी नहीं है प्लेयर्स के अंदर, तो वो कहाँ जीतने के लिए परफॉर्मेंस करेंगे। और फिर आप इंडिया का नाम ले लेते हो। अच्छा लगा इंडिया को कहीं ना कहीं उस वे, अलग वे के अंदर अगर इंडियन सोचे तो कहीं ना कहीं इंडिया की तारीफ़ हो रही है कि भाई हमने जिस तरह से धोया था ना एशिया कप के अंदर, उसके बाद से साले खड़े ही नहीं हो पाए, ये उधर ही उधर बैठ गए। तो वो चीज़ है। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो को देखने के लिए। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, कॉमेंट्स में ज़रूर से बताना कि क्या कमजोरी रही है पाकिस्तान क्रिकेट की, कि यार परफॉर्मेंस क्यों नहीं आ रही।